Hello everyone, I am Satnam Singh. इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा जो कभी-कभार ही आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है, लेकिन सडनली पूछा जाता है, क्योंकि इस क्वेश्चन के लिए आप प्रिपेयर तो होते नहीं हैं, तो उस टाइम आप क्या आंसर करेंगे। तो इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि इस क्वेश्चन का हमें सही और सटीक आंसर क्या देना चाहिए। मान लीजिए आप इंटरव्यू के लिए बैठे हुए हैं, एचआर पर्सन या कोई भी जो आपका इंटरव्यू ले रहा है उसने आपसे पूछा can you work under pressure, तो उस वक्त आप क्या आंसर देंगे? So you have to say yes for this answer, don't say no. You can say to your HR person yes I can work under pressure, but I divide my pressure in two condition. The first condition is when there is work overload, target और deadline, and the second condition is when the things are not going well. उस सिचुएशन में आप कह सकते हैं कि अगर वर्क प्रेशर आया तो मैं उस वर्क प्रेशर को दो कंडीशन में डिवाइड कर सकता हूं। पहली कंडीशन ये, वर्क ओवरलोड हो गया, टारगेट्स को पूरा करना हो गया, डेडलाइंस को मीट करना हो गया। दूसरी कंडीशन ये, जब चीज़ें सही तरीके से नहीं हो रही हो, हम बहुत सारा समय और बहुत सारा हार्डवर्क उस चीज़ में लगा चुके हैं, लेकिन फिर भी डिज़ायर रिजल्ट्स नहीं आए हों। तो पहली कंडीशन, अगर इस तरह का वर्क प्रेशर मेरे पास आया, that means work overload हो गया, टारगेट्स को पूरा करना हो गया और डेडलाइंस को मीट करना हो गया, तब आप इंटरव्यू को यह कह सकते हैं कि इस तरह के काम को मैं पहले भी हैंडल कर चुका हूं और मैंने अच्छे से उसको मैनेज किया है। You can say I have done some of my best work under tight deadlines. Month के शुरुआत के अंदर ही मैं अपने काम को मैनेज करके चलूंगा ताकि जब मंथ का एंड हो मैं अपने जॉब को और अपने वर्क प्रेशर को अच्छे से हैंडल कर सकूं और मैनेज कर सकूं। तो आप कह सकते हैं कि I prioritize my responsibilities and finally I effectively manage pressure on the job. आप ये भी कह सकते हैं कि काम के बीच-बीच में मैं छोटे-छोटे ब्रेक्स लेता हूं ताकि वर्क प्रेशर को रिलीज कर सकूं और पूरे एफर्ट्स को दोबारा से इसमें लगा सकूं। आप कह सकते हैं कि I will take small breaks between my work to release my work pressure. और अगर दूसरी कंडीशन आती है, that means जब काम सही से नहीं हो रहा है, सब कुछ गड़बड़ हो रहा है, हमने अपना बहुत सारा हार्डवर्क और बहुत सारा समय उसमें लगा दिया है, लेकिन फिर भी हमें पॉजिटिव आउटकम्स नहीं मिल रहे हैं, उस केस में हमें स्मार्टली वर्क करना होगा। ओके, तो उस सिचुएशन में आप कह सकते हैं कि अगर इस तरह की कोई कंडीशन मुझ पर आती है या इस तरह का कोई वर्क प्रेशर मुझ पर आता है तो मेरा जो फोकस है वो मेरे जॉब पे ही रहेगा और मेरे अपने जॉब को, अपने काम को पूरा करूँगा ही। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि मान लीजिए आप एक अकाउंटेंट हैं और आपकी बैलेंस शीट मैच नहीं हो रही है तो प्रेशर के अंदर होते हैं आप। और अगर आप एक सॉफ्टवेयर डेवलपर हैं और आपकी कोडिंग एग्जीक्यूट नहीं हो पा रही है तब भी आप बहुत ही ज़्यादा प्रेशर में होते हैं। या ये भी केस हो सकता है कि कम्युनिकेशन गैप हो या मिसअंडरस्टैंडिंग हो आपके और आपके बॉस के बीच में या आपके और आपके क्लाइंट के बीच में, तब भी आप प्रेशर के अंदर हो सकते हैं। तो आप कह सकते हैं I focused and get the job done. आप ये भी कह सकते हैं कि मैं एक शांत स्वभाव का पर्सन हूँ और अपने काम को बहुत ही पीसफुली हैंडल करता हूँ। अगर बहुत सारा प्रेशर आ जाए मुझ पर तो आप कह सकते हैं कि I am kind of person वो स्टेज काम एंड कूल। आप ये भी कह सकते हैं कि मैं गाने सुनता हूँ, म्यूज़िक सुनता हूँ और गुनगुनाने, गुनगुनाते रहता हूँ ताकि वर्क प्रेशर को रिलीज़ कर सकूँ और थोड़ा सा रिलैक्स डाउन हो जाऊँ। आप कह सकते हैं आई लिसन टू म्यूज़िक और मेक सम। आप ये भी कह सकते हैं कि काम के बीच-बीच में कभी-कभार मैं मेडिटेशन भी करता हूँ फॉर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स ताकि मुझे पीस मिले और मेरा जो दिमाग है वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाए और फिर वापस से मैं अपने काम को फ्रेशली स्टार्ट कर सकूँ। So you can say sometimes I meditate for ten to fifteen minutes. अब आपकी नॉलेज के लिए मैं एक चीज़ बता दूं आपको, now for your knowledge I want to clear you one thing that work overload, target और deadline, they are the kind of work which requires your hard work. जैसे कि हमने पहली कंडीशन में आपको बताया था कि जब भी आपके ऊपर कुछ वर्क ओवरलोड हो, टारगेट हो या कोई डेडलाइन हो, तब उस समय क्या होता है कि ज़रूरत होती है आपके हार्ड वर्क की, ठीक है ना। उस टाइम आपको हार्ड वर्क की ज़रूरत होती है। और जब and the things are not going well, it's a kind of work which requires your smartness. और दूसरी कंडीशन में मैंने आपको बताया था जब आपने अपना हार्डवर्क भी दे दिया हो, अपना समय भी पूरा दे दिया हो और रिजल्ट पॉजिटिव्स ना आ रहे हो, उस समय आपको स्मार्टनेस की ज़रूरत होती है। यानी सेकंड कंडीशन में मैंने जो बताया था, क्योंकि आप हार्डवर्क और टाइम तो अपना दे चुके हैं, अब आप हार्डवर्क नहीं देंगे, अब आप हार्डवर्क ना करके स्मार्टनेस दिखाएंगे वहां पर। ओके, तो I hope आपको मेरे ये वीडियो से काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। सो फ्रेंड्स, ये जो मैंने आपको आंसर्स बताए हैं, ये आंसर्स आप अपने इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए बहुत अच्छे से यूज़ कीजिए, अपने इंटरव्यू में सिलेक्ट होइए। All the best. और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारा चैनल का नाम है BANKING DWAAR, और बगल में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे मेरे द्वारा बनाए गए हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.